Hello everyone, आप सभी का स्वागत है learnisiasmhub में। आज है 10 अक्टूबर 2020 और आज के डेट से जितने भी इंपॉर्टेंट current affairs बनने वाले हैं उन सभी को हम लोग बारी-बारी से देखेंगे वन लाइनर्स के फॉर्म में। ये क्वेश्चंस उन सभी एग्जाम्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है जिस किसी में भी current affairs से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। चलिए आज के सेशन को हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपने प्रीवियस डे होमवर्क क्वेश्चन से, जो कि मैंने आप लोगों के लिए दिया था होमवर्क के तौर पर। एसबीआई के नए अध्यक्ष के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? Who has been appointed as the new chairman of India? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वह होगा दिनेश कुमार खारा। हाल ही में दिनेश कुमार खारा को एसबीआई का नया अध्यक्ष के रूप में इन्हें नियुक्त किया गया है। क्लियर? चलिए आज के क्वेश्चन को देखते हैं हम लोग। आज का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है the most important question for any competitive exam. साहित्य के क्षेत्र में इस वर्ष का नोबेल पुरस्कार किसे दिए जाने की घोषणा की गई है? तो इस साल साहित्य के क्षेत्र में जो नोबेल पुरस्कार दिया जाएगा उनका नाम है लुइस ग्लक। लुइस ग्लक को इस वर्ष साहित्य का नोबेल पुरस्कार दिया जाएगा। अब जरा इनके बारे में डिटेल से जान लेते हैं। लुइस ग्लक एक अमेरिकन पोएटेस हैं, यानी कि एक अमेरिकन कवित्री हैं, और इन्हें कवित्री के रूप में सबसे ज़्यादा प्रसिद्धि मिली जब इनकी पहली रचना आई उन्नीस सौ अंठावन में फर्स्ट बॉर्न के नाम से। किस नाम से? फर्स्ट बॉर्न के नाम से। तो इससे उन्हें काफ़ी प्रसिद्धि मिली और इसके बाद इन्होंने एक से एक बढ़कर रचना की और इसी वजह से इन्हें हाल ही में साहित्य के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार दिया गया है। अब बात करें अगर हम लोग नोबेल पुरस्कार की, तो इसकी जो शुरुआत हुई थी वह हुई थी 10 दिसंबर 1901 में, और यह हर साल अल्फ्रेड नोबेल, जो कि स्वीडन देश के रहने वाले थे, उनकी याद में दिया जाता है छः अलग-अलग क्षेत्रों में, छः अलग-अलग कैटेगरीज में। वह अलग-अलग कैटेगरीज क्या है? वह है शांति यानी कि पीस, भौतिकी यानी कि फिजिक्स, रसायन यानी कि केमिस्ट्री, चिकित्सा यानी कि मेडिसिन, साहित्य यानी कि लिटरेचर और अर्थशास्त्र यानी कि इकोनॉमिक्स। इन अलग-अलग कैटेगरीज में हर साल नोबेल पुरस्कार दिए जाते हैं। तो क्लियर हो गया। चलिए अब हम लोग आगे नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। सेकंड क्वेश्चन है, किस कंपनी ने ऑनलाइन टिकट बुकिंग शुरू करने के लिए आईआरसीटीसी के साथ साझेदारी की है? Which company has partnered with IRCTC to start online ticket booking? तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर है वह है अमेजन इंडिया। अमेजन इंडिया ने हाल ही में आईआरसीटीसी के साथ ऑनलाइन टिकट बुकिंग शुरू करने के लिए साझेदारी की है। बात करें अगर हम लोग आईआरसीटीसी की, तो इसका जो पूरा नाम है वह है Indian railway catering and tourism corporation. क्या है? Indian railway catering and tourism corporation. इसका जो स्थापना हुआ था वह हुआ था 27 सितंबर 1999 को, यानी कि 27 सितंबर 1999। और इनके जो अभी करंट एमडी और चेयरमैन हैं उनका नाम है महेंद्र प्रताप मल। क्या नाम है? महेंद्र प्रताप मल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं।
आज का थर्ड क्वेश्चन है, हाल ही में नित्यानंद नायक को सरला पुरस्कार देने की घोषणा की गई है। यह पुरस्कार किस राज्य सरकार द्वारा प्रदान किया जाता है? Recently the Sarala award has been announced to Nityanand Nayak. Which state government is awarded this award? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है उड़ीसा। हर साल उड़ीसा राज्य सरकार सरला पुरस्कार प्रदान करती है और यह पुरस्कार किस क्षेत्र में दिया जाता है? यह पुरस्कार दिया जाता है लिटरेचर यानी कि साहित्य के क्षेत्र में। और इस पुरस्कार में 5 लाख रुपए कैश यानी कि नगद पुरस्कार दिया जाता है और साथ ही साथ एक सर्टिफिकेट। तो इस साल किसे मिला है यह पुरस्कार? यह मिला है नित्यानंद नायक को। तो यह पुरस्कार इन्हें इनकी विशेष रचना जिसका नाम है सेते बिलाकू नथीबा। क्या नाम है? सेते बेलाकू नथीबा, इसके लिए मिला है। ठीक है, याद रखिएगा। अब बात करें अगर हम लोग उड़ीसा की, तो इसकी जो कैपिटल है वह है भुवनेश्वर में। यहाँ के जो वर्तमान में जो सीएम यानी कि मुख्यमंत्री है उनका नाम है नवीन पटनायक और यहाँ के जो गवर्नर यानी कि राज्यपाल है उनका नाम है गणेशी लाल। लोकसभा सीटों की संख्या है यहाँ पर 21 और राज्यसभा सीटों की संख्या है यहाँ पर 10। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है, वर्ल्ड बैंक ने चालू वित्त वर्ष में भारत की जीडीपी कितने प्रतिशत रहने की घोषणा की है? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है माइनस नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट। हाल ही में अभी वर्ल्ड बैंक ने अपने रिपोर्ट में कहा है कि भारत की जो जीडीपी है वह माइनस नाइन पॉइंट सिक्स परसेंट रहेगी। क्लियर? अब हम लोग जानते हैं वर्ल्ड बैंक के बारे में। तो इसकी जो स्थापना हुई थी वह 1944 यानी कि 1944 में हुई थी। इसका जो हेडक्वार्टर यानी कि मुख्यालय है वह वाशिंगटन डीसी में है। डीसी यानी कि district of Columbia, Washington DC. Clear? और इसके जो यहाँ वर्तमान में अभी प्रेसिडेंट है इसके, उनका नाम है डेविड मालपास। क्या नाम है? डेविड मालपास। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन है आज का, हाल ही में एम एफ आई का नया अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? Recently who has been appointed as the new chairman of A M F I. तो अभी करंटली नीलेश शाह जी को ए एम एफ आई का नया अध्यक्ष चुना गया है। बात करें अगर हम लोग अब एम एफ आई की, तो इसका जो पूरा नाम है वह है association of mutual funds in India. क्या नाम है? Association of mutual funds in India. और अभी हाल ही में नीलेश शाह जी को इसका चेयरमैन बना दिया गया है। और इसकी जो स्थापना हुई थी एम एफ आई की, वह हुई थी 1995 में। और इसके जो सी ई ओ हैं उनका नाम है एस वेंकटेश। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। सिक्स क्वेश्चन है, हाल ही में बिशर अल खशावने को किस देश का प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है? Recently Bisher al Khasawneh has been appointed the prime minister of which country? तो हाल ही में इन्हें जॉर्डन देश का प्रधानमंत्री बनाया गया है। बात करें अगर हम लोग जॉर्डन देश की, तो इसकी जो राजधानी है वह है अम्मान में, और इसकी जो मुद्रा है वह है जॉर्डनी दिनार। क्या है? जॉर्डनी दिनार। याद रखिए इस क्वेश्चन को। चलिए आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन को।
क्वेश्चन नंबर सेवन है, हाल ही में नौगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदल दिया गया है, इसका नया नाम क्या रखा गया है? Recently the name of Naugarh railway station has been change, what is its new name? तो हाल ही में इसका नाम बदलकर सिद्धार्थनगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। नौगढ़ रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर हाल ही में सिद्धार्थनगर रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है रेलवे के लिए, रेलवे एस्पिरेंट्स याद रखेंगे इस क्वेश्चन को। अब इसके पीछे थोड़ा फैक्ट को जान लेते हैं कि इसको चेंज क्यों किया, क्यों किया गया है। तो आप लोग जानते होंगे गौतम बुद्ध जी के बारे में, जिनका जन्म हुआ था नेपाल के लुम्बिनी में, ठीक है। और नेपाल का जो लुम्बिनी वाला एरिया है वह नौगढ़ रेलवे स्टेशन जो कि उत्तर प्रदेश में है उसके पास में यह बॉर्डर को साझा करता है। तो इस वजह से क्या हुआ है, उनका बचपन का नाम आपको पता है क्या था? सिद्धार्थ। गौतम बुद्ध जी के बचपन का नाम क्या था? सिद्धार्थ। और क्योंकि यह आमने सामने पड़ता है नेपाल का एरिया और यह एरिया नौगढ़ रेलवे स्टेशन, तो इसी वजह से इसका जो नाम है वह उनके जन्म के नाम पर रख दिया गया है, जो कि सिद्धार्थ नगर है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर एट है, किस राज्य सरकार ने किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च किया है? Which state government has launch the Kisan Rath mobile app? तो इस मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है असम राज्य सरकार ने। असम राज्य के मुख्यमंत्री जिनका नाम है जगदीश मुखी, उन्होंने किसान रथ मोबाइल ऐप लॉन्च किया है वहाँ के किसानों के लिए। तो अब किस लिए लॉन्च किया है यह मोबाइल ऐप, क्या फ़ायदा है उससे? इससे यह फ़ायदा है कि वहाँ के जो किसान हैं वह टाइमली फलों को और सब्जियों को इस ऐप की मदद से वह ऑनलाइन बेच सकेंगे। ठीक है, समझ में आ गया। अब चलिए हम लोग जान लेते हैं असम के बारे में। इसकी जो कैपिटल है वह है दिसपुर में, और यहाँ के जो सीएम है उनका नाम तो मैंने बता दिया जगदीश मुखी, और यहाँ के जो गवर्नर है उनका नाम है सर्बानंद सोनोवाल। यहाँ की जो लोकसभा सीटों की संख्या है वह है चौदह और राज्यसभा सीटों की संख्या यहाँ पर सात है। असम एक सींग वाले गेंडे के लिए काफ़ी प्रसिद्ध है, और यह एक सींग वाला गेंडा कहाँ पाया जाता है? यह पाया जाता है काजीरंगा नेशनल पार्क में। कौन सा national park? Kaziranga national park. याद रखिएगा इस क्वेश्चन को, और मैंने जो आपको फैक्ट बताया उसे भी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर नाइन है, हाल ही में विश्व डाक दिवस किस दिन मनाया गया? Recently world post day was celebrated on which day? तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है नौ अक्टूबर। हर साल नौ अक्टूबर को विश्व डाक दिवस मनाया जाता है। क्लियर? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। आज का हमारा लास्ट क्वेश्चन है, हाल ही में रामविलास पासवान जी का निधन हो गया है, वह कौन थे? Recently Ramvilas Paswan has died, who was he? तो रामविलास पासवान जी एक बहुत ही बड़े राजनेता थे। यह लोक जनशक्ति पार्टी के अध्यक्ष थे और अभी मोदी कैबिनेट में यह उपभोक्ता मामले, खाद्य मंत्रालय सब इन्हीं के पास में था और हाल ही में इनका निधन हो गया है। यह नौ बार लोकसभा सांसद और दो बार राज्यसभा सांसद भी रहे थे। ठीक है, क्लियर? तो यह था आज का हमारा इंपॉर्टेंट सेशन। अब लास्ट में आप लोगों के लिए होमवर्क क्वेश्चन।
तो आज का जो आप लोगों के लिए होमवर्क क्वेश्चन है वह है, भारतीय कपास को विश्व स्तर पर अब किस नाम से जाना जाएगा? चार ऑप्शन आप लोगों के सामने, इसका जो करेक्ट आंसर है वह कमेंट बॉक्स में इसका आंसर देना है आप लोगों को। तो कैसा लगा आपको आज का वीडियो कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। तो मिलता हूं आपको नेक्स्ट वीडियो के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।